Hello friends, welcome back to my channel. Today we are going to see day 7 from the bridge course. It's for standard 6 subject Hindi. Okay, now let us see क्षेत्र मौखिक भाषा विकास, कौशल भाषण और लेखन। अध्ययन निष्पत्ति, विविध प्रकार की सामग्री, समाचार पत्र, बाल साहित्य, पोस्टर आदि में आए संवेदनशील बिंदुओं पर मौखिक लिखित अभिव्यक्ति करते हैं। तो मौखिक मतलब जो हम ओरली बोलते हैं, कुछ आंसर्स देते हैं उनके बारे में, और लिखित मतलब राइटिंग में, रिटर्न में। ओके, तो आओ पता करें, देखते हैं गांव और शहर की तुलना करें। तो यहाँ पे एक पिक्चर दिया गया है और गांव में कैसा रहता है, शहर में कैसा रहता है, उसके बारे में ये पिक्चर देख के कुछ सेंटेंसेस हमें बताने हैं, उसमें लिखना नहीं है। देखो, गांव शहर की प्रगति देश की उन्नति, ऊपर नाम दिया है। एक समता विद्यालय दिखाया गया है, यहाँ पे कुछ बच्चे खेल रहे हैं वहाँ पे, और कुछ बच्चे स्कूल में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। विद्यालय के पास एक शौचालय भी है, उसके साथ साथ बहुत सारे पेड़ वगैरह दिख रहे हैं एक साइड में, और एक गांव का भी पिक्चर है, वो गांव है और वहाँ पे कूड़ादान भी रखा है, देखो स्कूल के साइड में। आफ्टर that देखो बहुत सारे जो घर है वहाँ पे अलग-अलग, और उसके साथ साथ यहाँ पे क्या लिखा है देखो, स्वच्छ ग्राम स्वस्थ ग्राम, मतलब स्वच्छ साफ सुथरा अगर गांव है तो वो कैसा रहेगा, स्वस्थ रहेगा, तंदुरुस्त रहेगा, ऐसे वहाँ पे लिखा हुआ है। उसके साथ साथ हमें यहाँ पे क्या दिख रहा है, खेती दिख रही, खेती, और वहाँ पे ट्रैक्टर चल रहा है। मतलब ये पूरा जो है वो गांव का पिक्चर है। एक जगह पे कुछ लेडीज है और हेन भी हमें वहाँ पे दिखाई दे रही है, कुछ बच्चे भी है जो खेल रहे हैं, कोई पानी ला रहा है। वहाँ पे एक क्या दिख रहा है हमें, कुआं जिसे हम कहते हैं, कुएं से कुछ लेडीज है जो पानी ला रही है। मतलब गांव में क्या-क्या होता है, गांव और शहर की तुलना करें। गांव में क्या होता है, कच्ची सड़कें होती है, लेकिन शहर में सड़कें कैसी होती है, पक्की होती है। उसके साथ साथ गांव के जो घर होते हैं वो कच्चे होते हैं, और शहर के जो घर होते हैं वो पक्के होते हैं, पक्के मकान होते हैं, बिल्डिंग्स होती है, वहाँ पे इमारतें होती है। उस तरह बहुत सारी गांव और शहर के बारे में बहुत सारी बातें हम बता सकते हैं। गांव और शहर की विशेषताएं कहलवाएं, और गांव में क्या विशेष रहता है और शहर में क्या विशेष रहता है, इनके बारे में भी हमें यहाँ पे जानकारी देनी है। देखो आफ्टर that आओ अभ्यास करें। आओ अभ्यास करें में क्या दिखा है, गांव की विशेषताएं बताएं। आंसर है यहाँ पे, भारतीय गांव में संयुक्त परिवार हमें देखने को मिलते हैं। संयुक्त मतलब जहाँ पे दादा दादी भी रहते उनके साथ बच्चे हैं और बच्चों के साथ माता पिता भी, ऐसे सब बड़ा सा परिवार हमें गांव में दिखाई देता है। और क्या होता है, ज़्यादातर वहाँ के लोगों का खेती ही प्रमुख व्यवसाय है। उसके साथ साथ पशुपालन भी वो करते हैं। यहाँ की जनसंख्या भी कम होती है।
ग्रामीण लोगों को मतलब जो गांव में रहते हैं उनको शुद्ध हवा, पानी, साधारण और पौष्टिक भोजन ये सब मिलता है। और अभी गांव का विकास, जैसे स्कूल है, अस्पताल है बहुत सारे गांव में, और बहुत कुछ सुविधाएं प्राप्त होकर होने लगा है, विकास होने लगा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांव और शहर की स्वच्छता के बारे में बताएं। अभी गांव में स्वच्छता का ख्याल कैसे रखा जाता है और शहर में कैसे रखा जाता है, उनके बारे में बताना है। तो आंसर देखते हैं। पहले गांव में स्वच्छता का इतना महत्व नहीं होता था, लेकिन अब ग्राम स्वच्छता अभियान के वजह से गांव साफ सुथरा और सुंदर रहने लगा है। बहुत सारे गांव पुरस्कृत भी हुए हैं। वैसे शहर में भी लोग स्वच्छता को लेकर बहुत जागरूक है। सरकार भी अभी गांव और शहर के स्वच्छता के ऊपर विशेष ध्यान दे रही है। शहर में शौचालय तथा कचरा जमा करने के लिए नगर पालिका की गाड़ियाँ, ऐसी सुविधाएं होती है। इस तरह से और कुछ आपको पता हो आंसर में तो वो भी आप लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांव और शहर की अनुशासन के बारे में बताएं। आंसर देखते हैं। गांव हो या शहर, अनुशासन बहुत ही जरूरी होता है। गांव में अनुशासन के वजह से आज बहुत सारी समस्याएं सुलझती है, लेकिन गांव में अनुशासन थोड़ा ढिलाई से चलता है। लेकिन शहर में बहुत अच्छी तरह से सब नियम और कायदे माने जाते हैं। शहर में जनसंख्या अधिक होने के कारण अनुशासन की आवश्यकता अधिक होती है। सड़क पर वाहनों का अनुशासन से चलाना चलाने के लिए कई नियम एवं कानून बनाए गए हैं। ट्रैफिक सिग्नल लगाए हैं, पैदल चलने के लिए फुटपाथ, सड़क पार करने के लिए जेब्रा क्रॉसिंग बनाए गए हैं। गांव और शहर दोनों जगह स्वच्छता एवं अनुशासन बनाए रखना बहुत जरूरी है। नाउ लास्ट क्वेश्चन, शहर की विशेषताएं बताएं। आंसर देखो, शहर में लोग सीमेंट वाले पक्के घरों तथा बड़ी बड़ी इमारतों में रहते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोग नौकरी या व्यवसाय करते हैं। शहर में जनसंख्या अधिक होती है। यहाँ के लोग आने जाने के लिए कार, बस, टैक्सी, स्कूटर आदि वाहनों का उपयोग करते हैं और उसी के वजह से प्रदूषण होता है और शुद्ध हवा कम होती है। यहाँ पे बहुत सारे स्कूल, अस्पताल, कारखाने और कुछ बगीचे, संग्रहालय होते हैं। शहर बहुत सारी सुख सुविधा से भरपूर भी होता है। नाउ नेक्स्ट, आओ सक्षम बने। चित्रों का निरीक्षण करते हुए उनके बारे में समूह चर्चा करें। समूह चर्चा मतलब ग्रुप में चर्चा करना है। जो ऊपर पिक्चर दिया गया है, अगर टीचर ने और दूसरा कोई पिक्चर गांव और शहर के बारे में दिखाया है तो उनके बारे में आपको सिर्फ डिस्कशन करना है, यहाँ पे कुछ लिखना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी और बिजली की बचत कैसे की जा सकती है? पानी की और बिजली की बचत हम कैसे कर सकते हैं? तो आंसर देखते हैं।
बिजली की बचत के लिए ज़रूरत न होने पर उपकरण का मुख्य स्विच बंद कर दे। बल्ब की जगह सी एफ एल लगाए, ये भी बिजली की बचत करते हैं। दिन को खिड़कियां खुली रखें ताकि उजाला घर में आए, बल्ब लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर पानी बचाने के लिए नल को खुला ना छोड़े। अभी मैंने पहले बिजली बचाने के बारे में लिखा था, अभी पानी बचाने के बारे में लिखा है। पानी का इस्तेमाल सोच समझ कर करें, जहाँ नल लीक करे उनको तुरंत ठीक करवाएं। शावर के बजाय नहाने के लिए बाल्टी का उपयोग करें, क्योंकि पानी नहीं तो जीवन नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापन संकेत, यदि बिजली न हो तो इस विषय पर दस पंक्तियाँ लिखो। मतलब टेन लाइंस हमें यदि बिजली न हो इस विषय पर लिखनी है। Now let us see answer. बिजली आज के युग में हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग बन चुकी है। बिजली न होती तो पंखे, कूलर, एसी नहीं चलते। गर्मी से हमारा बुरा हाल होता। सर्दी के दिनों में रोशनी के बिना अंधेरा होता। बिना बिजली हम आधुनिक जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। मानव का जीवन अगर बिजली न हो तो आसान नहीं होता। बहुत सारी सुख सुविधाएं नहीं होती, जैसे वॉशिंग मशीन है, डिश वॉशर है, मनोरंजन के साधन भी नहीं होते। मानव का जीवन बहुत ही सादा रहता। तो इस आंसर के साथ और कुछ लाइंस आप लिख सकते हो। आपको अगर कुछ न्यू बातें पता है तो उसके बारे में भी लिख सकते हो। नेक्स्ट है पूरक साहित्य स्रोत, दीक्षा ऐप का प्रयोग करें। यहाँ पे दीक्षा ऐप की लिंक दी है, वहीं से और कुछ इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हो। ओके, तर विद्यार्थी मित्रांनो, तुम्हाला माझी व्हिडिओ नक्कीच आवडली असेल. चला तर मग तुम्ही जर चॅनलला सबस्क्राईब केलं नसेल, पटापट चॅनलला सबस्क्राईब करा, व्हिडिओला लाईक करा, तुमच्या फ्रेंड्ससोबत ती शेअरसुद्धा करा आणि त्याचबरोबर कमेंट्ससुद्धा. Okay, thank you.